साहिल टेन लगाकर आपको टेन परसेंट का ऑफर मिलने वाला है। साथ के साथ में नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम आप लोगों के लिए चल रहा है लगातार, टॉपिक वाइज यहाँ चल रही है क्लास। रात को आठ बजे कैच द मैथ ले रहे हो ना सब लोग? बोलिए नहीं तो लेना है, आज से ही लेना है। जो बच्चे हैं और जो रेगुलर ले रहे हैं वो लेते रहिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले थोड़ी बहुत थ्योरी पढ़ते हैं average की, बेसिक चीजें जानते हैं, जेएसएम कैसे लगता है कैसे नहीं लगता है, फिर average के क्वेश्चंस पर आएंगे। क्योंकि average इतना कोई ब्लंट, मतलब ऐसा कोई बड़ा चैप्टर नहीं है कि आप कोई बड़ी मिस्टेक कर जाओगे अगर आप Basics नहीं पढ़ोगे तो, ऐसा कोई Basics भी नहीं है इसमें। सिंपल Logics पे बात होती है average। Average का मीन मैं आपको बता देता हूं कि average क्या है। Average एक हम्म, सबसे जरूरी चीज है औसत, और औसत का सबसे सही मतलब होता है आप किसी भी चीज को बैलेंस कर सकते हैं तो आप average निकाल सकते हैं। जैसे कि मैं अगर आपसे बात कहता हूं कि यार आप ए है, ए को चालीस मार्क्स आए और बी को आपके आए पचास मार्क्स, तो आप सबसे पहले कहते हैं कि यार ए और बी का average निकालो। तो आप क्या कहेंगे, ए और बी के टोटल मार्क्स, और ए और बी हैं कितने लोग, दो लोग, तो आप ये कहेंगे सर average पैंतालीस आ रहा है। और जो ये average आया है, जो ये average आया है, average वो संख्या है जो पैंतालीस से देखोगे तो चालीस माइनस का पांच आ रहा है, और पैंतालीस से देखोगे पचास तो प्लस का पांच आ रहा है। तो जो संतुलन बन गया ना, यानी कि average वो संख्या होती है जिनसे छोटी या बड़ी संख्याओं का अंतर निकालने पर वो कट जाते हैं, यही तो बैलेंस दे रहा है, इसलिए तो पैंतालीस average हुआ। वरना हमारे अगर मर्जी होती तो हम पचास को क्यों ना average मान लेते, नहीं होता ना average, क्योंकि average वो संख्या है जो हमें संतुलन देगा, बैलेंस देगा, एक ऐसा इक्विलिब्रियम देगा जिससे कि हम सभी डेटा को बैलेंस कर पाएंगे। कुछ फालतू नहीं बचना चाहिए, यही तो करते हैं हम, तभी तो हम देखते हैं कि कौन कितना कम है, कौन कितना ज्यादा है, बस इसलिए देखते हैं हम लोग। सर आज मेरी बहुत तबीयत खराब है, मैं बोल नहीं पा रहा पा रही। बोलना ही किसको है, बोल तो मैं रहा हूं। हाँ चलिए, सो यहां समझ में आया होगा आपको, नहीं आया कोई बात नहीं। तो average बेसिकली अगर मैं बोलता हूं कि ए क्लास है, एक बी क्लास है, एक सी क्लास है, इसमें विद्यार्थियों की संख्या है एक अनुपात दो अनुपात तीन। मैं बोलता हूं आप लोगों से, इसमें विद्यार्थियों के साठ परसेंट नंबर आए हैं, इसमें विद्यार्थियों के चालीस परसेंट नंबर आए हैं, इसमें विद्यार्थियों के सत्तर परसेंट नंबर आए हैं। अब मुझे बताओ इस पूरी कक्ष, पूरे स्कूल के कितने परसेंटेज नंबर हैं? हाँ, अब मैं आपसे जब ये बात बोल रहा हूं कि पूरी क्लास के परसेंटेज मार्क्स बताओ, क्लास के औसत, क्लास के average परसेंटेज मार्क्स बताओ, या स्कूल के, ऐसे लिख दो, ये पूरे स्कूल के average परसेंटेज मार्क्स क्या होंगे, औसत प्रतिशत अंक क्या होंगे स्कूल के।
तो आपने बिल्कुल वही लॉजिक समझा होगा जो मैंने समझाया कि सर हम बेस मान लेते हैं, इस 40 को अगर आप बेस मान के चल भी रहे हो और नहीं भी मानते, चलो अभी मैं बेस क्यों बताऊं आपको, है ना, जिससे कि आप डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे, मत समझो बेस के थ्रू। आप नॉर्मल क्या करते आप ज्यादा से ज्यादा आप यही तो करते सर मैं 60 गुणा एक करता, जैसा कि आपने कल भी सिखाया था, 40 इंटू दो करता 80, सात इंटू तीन करता 210, और केक करती तो हमारी सब में बढ़ती 5 और एक 6, तो 210 और 80 290 और 6, 290 और 6, आ, ये हो जाएगा 350 बटे 6, यानी कि डेढ़ सौ पच्चीस, यानी कि एक सौ एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर बटे तीन है ना, और तीन से कट रहा है, नहीं कट रहा, तो ये आ जाएगा एक सौ पचहत्तर बटे तीन। ये परसेंटेज मार्क्स आ रहे हैं। तो तीन पंजे पंद्रह बचे दो, तीन अट्ठे चौबीस, fifty eight point, fifty eight point three three है ना, अट्ठावन पॉइंट तैंतीस के करीब आपके परसेंटेज मार्क्स आ रहे हैं। लेकिन मैं अभी आपको ये नहीं कह रहा कि आपको ये आना चाहिए, लेकिन मैं आप लोगों से एक राय तो जरूर जानना चाहूंगा अभी भी कि आप में से किसी भी विद्यार्थी को यह लग रहा है क्या कि कुछ अलग कर रहे हो आप, जो आपने परसेंटेज में ना किया गया हो? नहीं लगेगा। यही मैं कह रहा हूं कि कभी भी आप किसी चैप्टर में एंटर करते हो, चुपचाप करिए, उस चैप्टर को भनक नहीं लगनी चाहिए। आप ये समझिए कि उस चैप्टर का आप अगला स्टेप पढ़ रहे हैं। अंडरस्टैंड? तो आप निकाल सकते थे, अगर आप ना भी पढ़े होते तो भी निकाल लेते, और अगर आप पढ़े हुए होते तो भी निकाल लेते। अब मैं यहीं पर जेएसएम की छोटी सी चुटकी काटना चाहता हूं, आप लोगों को समझाऊंगा मैं। नहीं आता कोई बात नहीं, अभी तो हम सीखेंगे ना सारा। बस अभी देखिए इसी क्वेश्चन को दूसरे मेथड से भी करते हैं। तो जेएसएम कहता है कि सर आप क्यों खुद का डेटा मान रहे हो, आप इनमें से सबसे छोटा डेटा ले लो। तो मैं 40 को ले लेता हूं। अब आपसे मैं ये पूछता हूं कि ये 60 जो है 40 से कितना ज्यादा है? ये जो 60 है डेटा, भाई 40 से आप देखोगे तो सही ना 60 कितना ज्यादा है। क्यों देखोगे सर आप? अरे भाई मुझे बैलेंस भी तो चेक करना है कि बैलेंस है भी या नहीं। बात तो ठीक है, आप 40 लेकर बैठ जाओगे और आप में से ए, ए बी सी में से कह रहे भाई 40 कैसे लेकर बैठ गए, ए बोल देगा सी बोल देगा भाई हमारे तो 70 है, सी बोलेगा हमारे तो 60 है, आप 40 कैसे मान रहे हो? आप कहोगे भाई सब्र करो, 40 तो मैंने मर्जी से माना है, लेकिन मैं 40 बोल थोड़ी रहा हूं महाराज, मैं तो कह रहा हूं कि आप देख लो ना कितना ज्यादा है, हम देख लेते हैं, बांट लेंगे बाद में। पॉइंट है भाई। तो आपने देखा 40 से 60 कितना ज्यादा है, 20 ज्यादा है। तो ए बोलेगा 20 तो ज्यादा है लेकिन मेरे में तो एक बच्चा है, तो एक गुणा कर देते हैं, तो 20 एकम 20, ये एक कहां से आया? क्योंकि इसके पास एक ही बच्चा है, रेशो है एक है। अब बी आ गया, बी कहेगा, बी कहेगा भाई मुझे कोई शिकायत नहीं है। क्यों? क्योंकि बी तो खुद अपना नंबर लेकर गया था कि मेरे को ले लो ना सर बेस, आप क्या दिक्कत है, मैं तो एग्री कर रहा हूं। तो बी से कहेगा भाई मेरा तो कोई अंतर नहीं आ रहा, टेंशन मत लो, ठीक है। अब सी के पास गए, सी से देखा आपका तीस अंतर आ रहा है, लेकिन सी ने कहा, सी से बोला कितना अंतर है, तीस अंतर, लेकिन सी समझदार है, बोला भाई साहब तीस अंतर है और सुनो तीन बच्चे हैं, हाँ तो तीस इंटू तीन यानी कि नब्बे, तो जो एक सौ दस ज्यादा आ रहा है क्योंकि ये ज्यादा ही तो था, तो केक कटेगी सब में बटेगी, क्योंकि उसी को average कहते हैं, उसी को बैलेंस कहते हैं। तो तीन और दो पांच और एक छह, तो आप यहां देख रहे हो चालीस प्लस एक सौ दस बटे छह, पचपन बटे तीन, और आप इसको अब देख लो सॉल्व कर लो, अठारह तिया चौवन, अट्ठावन पॉइंट तैंतीस आ रहा है। देख लो मजा आया नहीं आया। मैं आपसे अब इन दो क्वेश्चनों के बिहाफ पर यह नहीं कहूंगा कि आपको average आ गया, बिल्कुल भी नहीं कहूंगा, लेकिन मैं इतना चाहता हूं कि कुछ कुछ एक्सपेक्टेशंस आपकी बढ़ गई हो इस चैप्टर के प्रति कि यार इतना भी खराब नहीं है, बस खेल समझ का है, बैलेंस का है। चलिए भैया ठीक है, क्लियर है, समझ में आई मेरी बात आप लोगों को? Well done my dear students. अब आते हैं, अभी जब मैं बैलेंस की बात कर ही रहा था आप लोगों से, तो average हमें बैलेंस देता है, लेकिन वैसे average का बेसिक मीन क्या है? अगर हम औसत निकालते हैं तो कभी भी अगर हम औसत निकालेंगे तो औसत का मतलब यह है कि sum of quantities upon number of quantities, राशियों का योग अपॉन राशियों की संख्या। ठीक है, जैसे कि मैं बोलता हूं कि पांच मेंबर का average एज बीस साल है। मैं पूछता हूं आपसे, तो मुझे बताओ सभी मेंबर की कुल एज कितनी होगी?
मैं पूछता हूं पंद्रह मेंबर की average एज तेरह पॉइंट दो साल है तो कुल एज कितनी होगी? तो अभी मैंने आपसे जो ये कुल एज पूछा है ये क्या है, एक तरीके से मैं आपसे सम पूछ रहा हूं और मैं चाहता हूं कि आप ये छोटे छोटे क्वेश्चनों से बड़े बड़े क्वेश्चनों की तरफ मूव करेंगे और आप तुरंत जानेंगे कि यार average दे रखा हो, नंबर दे रखा हो, तुरंत गुणा करिए बीस पंजे सौ। तो आपकी जो देखो ना बीस पंजे सौ कैसे आया, आपको संख्या निकालनी थी, आपको आ, कुल निकालना था, कुल राशियों का योग निकालना था, तो आपने संख्या का गुणा कर दिया औसत में, तो औसत में आपने संख्या का गुणा कर दिया। इसमें भी वही काम करना है, औसत में आपने संख्या का गुणा कर दिया। लेकिन अब कैलकुलेशन भी मैं आपको सिखाता हूं कि भाई अगर आपके सामने ये आ गया, इसकी कैलकुलेशन कौन बच्चा कैसे करेगा ये मुझे बताए। मैं चाहता हूं कि आप ये समझ लें कि इस तेरह पॉइंट दो को, इस पंद्रह को आप तीस बटे दो लिख दें। तीस बटे दो लिखने मात्र से ये पॉइंट को तो जीरो खा जाएगा और दो से कट जाएगा ये छियासठ बार और Answer आ जाएगा वन नाइनटी एट। ठीक है, अच्छा लगे बिना कहे दिल से लाइक करते रहिएगा। मैं कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से देने वाला हूं, आम, समय की चीजों को देखते हुए कंटेंट देना मेरा पहला फोकस रहेगा, बाकी आप लोग लगातार शेयर और लाइक करते रहिएगा। आ, ये आपको चीज समझ में आनी चाहिए कि कभी भी अगर हम राशियों राशियों का योग निकालना चाहते हैं तो आप average को संख्या से गुणा कर देंगे। ठीक है, कभी-कभी आपको ऐसा भी देखने को मिल सकता है यदि आ, यदि आ, कुछ मेंबर्स का average 36 है और उनका कुल योग 1440 है, तो आप नंबर्स भी निकाल सकते हो। हाँ, बात वही है वाइस वर्सा कि अगर आपको योग दे दिया तो सर हमें तकलीफ नहीं आएगी, लेकिन मेरा बताना बहुत जरूरी है कि आप average का डिवाइड करिए, खुशी खुशी Answer दीजिए, तो आपकी जो संख्या हो जाएगी वो 20 हो जाएगी, 20 हो जाएगी ना, या 40, 40 हो जाएगी। कि आपके कितने मेंबर्स हैं, 40 मेंबर है, कुछ मेंबर नहीं 40 मेंबर्स हैं आपके। ठीक है, अच्छा सर तब 40% का दो स्टूडेंट क्यों नहीं आया, सिर्फ अकेला 40 क्यों आया? बिकॉज डियर स्टूडेंट कि हमने जब 40 को बैलेंस मान लिया तो यहां से तो कोई अंतर पैदा ही नहीं हुआ ना, तो दो स्टूडेंट क्या करेंगे? यहां 100 भी होते फायदा यही तो मिलता है। अगर आप इनमें से किसी संख्या को मान लेते हो तो यही फायदा मिलता है, यही फायदा तो अपनी अपनी चीजों का है भाई, है ना। अभी सब सीख हो गया, अभी आप टेंशन ना लो। आ, चलिए यहां तक ओके है। अच्छा, आ, जैसे कि कभी भी आपसे बोलेगा, कभी भी नेचुरल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स के average की बात होती है, नेचुरल नंबर्स के average की बात होती है तो एक फॉर्मूला आपको दिमाग में रखना है, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। ओनली ये फॉर्मूला आपको average का दिमाग में रखना है और कुछ दिमाग में नहीं रखना। Please note it down, please note कर लें सब लोग, और कोई तकलीफ आती रहे तो बताते रहना, ठीक है। सर ग्रुप डी में 85 नंबर है, सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं दिल्ली रीजन से? अमन दिल्ली रीजन से कुछ नहीं कह सकते, है ना, दिल्ली इलाहाबाद कुछ नहीं कह सकते भाई, रीजन ही ऐसे हैं, डार्क जोन है ये। आइएगा, 1 से 70 तक सभी नेचुरल नंबर का average, पहला प्रश्न। 5 से 80 तक सभी नेचुरल नंबर का average. नेचुरल नंबर आप समझ रहे होंगे, प्राकृतिक संख्याओं की बात कर रहा हूं। प्रथम 90 नेचुरल नंबर का average, first 101 होल नंबर का average, 87 से 192 तक सभी नेचुरल नंबर का average. खटाखट खटाखट चलते जाओ, हाँ, जिससे चीजें कवर। एक बार क्या होता है, पेस बनना जरूरी है। आपको क्वेश्चन तो अच्छे होंगे ही, और इनमें पेस बनाना बहुत जरूरी होता है। कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि यार कंसेप्ट क्या है, average होता क्या है, नेचुरल नंबर हो, क्योंकि कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होती हैं सारी। अगर आप शुरू की ले रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है, जब सभी को ले रहे हो तो कॉन्जिक्यूटिव ही हो गई, तो ये तरीका पता होना चाहिए, पेपर में आ जाता है कभी कभार, है ना। हाँ सर, हाजी की हाजीपुर के बारे में क्या ख्याल है? हाँ उसको तो छोड़ ही दो, है ना, अभी आप दिमाग पढ़ाई पर लगाओ डियर, है ना, प्लीज। ख्याल बहुत बेकार है। एक से लेकर सत्तर तक की सभी नेचुरल नंबर का average बताइए आप। हमने अभिषा आपको बताया कि आप क्या करें average निकालने के लिए, वन प्लस सत्तर बटे दो, इकहत्तर बटे दो, यानी कि कितना हो जाएगा पैंतीस पॉइंट पांच। पांच से अस्सी का तो पांच प्लस अस्सी बटे दो, पिचासी बटे दो, यानी कि ये हो जाएगा बयालीस दूनी चौरासी और एक पिचासी, ठीक है। प्रथम नब्बे यानी कि इक्यानवे बटे दो, वन प्लस नब्बे बटे दो, इक्यानवे बटे दो, फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव। अब मैं इंटरेस्टेड हूं इस वाले में, पहली एक सौ एक होल नंबर, तो पहली एक सौ एक होल नंबर तो यानी कि मैं ले लेता हूं एक से लेकर सौ तक बटे दो, यानी कि Answer आएगा एक सौ एक बटे दो, पचास पॉइंट पाँच। और एट्टी सेवन से वन नाइन्टी टू तक, तो एट्टी सेवन प्लस वन नाइन्टी टू बटे दो, यानी कि सात और दो नौ, नौ और आठ सत्रह, दो सौ, two seventy nine by two. ठीक है, चलिए कर लीजिए। तो ये आपको क्लियर हो गया। अब किसी को कोई दिक्कत आई हो तो मेरे को बताओ। इस वाले में आप स्टार लगा सकते हो, क्योंकि मैंने यहाँ होल नंबर बोला है और होल नंबर जीरो से शुरू होती है। जीरो से अगर एक सौ एक लोगे तो भी कितना आएगा, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो, तो, तो भी एक सौ एक बटे दो आएगा। अगर आप चाहते हो कि नहीं नहीं मैं होल नंबर नहीं लेकर प्राकृतिक संख्याओं से बात करूंगा, तो आप एक से लेकर आप एक से लेकर सौ तक निकाल सकते हो, क्योंकि अगर एक से लेकर सौ तक काउंट करोगे तभी एक सौ एक होल नंबर्स हो जाएंगी, क्योंकि जीरो भी तो आ रहा है ना, तो ये जीरो से लेकर सौ तक एक सौ एक होल नंबर हो जाती हैं। तो कंसेप्ट को पकड़ने वाली बात है, आप किस तरह से पकड़ पाते हैं। अगर मेरी बात अगर आपको समझ में आ रही है तो प्लीज मुझे एक बार थम्स अप कर दीजिए कि यस सर बहुत अच्छे से क्लैरिफाई हो रहा है हमें कि क्यों आपने जीरो और एक सौ एक लिया। अगर आप एक सौ एक होल नंबर्स की बात कर रहे हो, अगर आप नेचुरल नंबर के हिसाब से चल रहे हो तो जीरो मतलब होल नंबर के जीरो से सौ ले लो, तो आपने पहला एक ले लिया फिर सौ ले लिया बटे दो, बात बराबर है।
चलिए ठीक है, आइएगा नेक्स्ट, ये हो गया, आगे चलते हैं। अगला रहेगा अपना इवन ऑड भी ले लेते हैं ना। नाइन्टी सेवन, प्रथम नाइन्टी सेवन इवन नंबर्स का average बताओ। आ, प्रथम एट्टी सेवन ऑड नंबर्स का average बताओ। प्रथम एक सौ नौ इवन नंबर्स का average बताओ। सेवन से वन नाइन्टी एट तक सभी इवन नंबर का average बताओ। एटीन से वन थर्टी एट तक सभी ऑड नंबर्स का average बताओ। तो first of all, first 97 even numbers का average आपको बताना है, average of first 97 even numbers. So basically concept is what, concept is, देखिएगा इवन नंबर अगर आप लेते हो तो पहली इवन नंबर दो होगा, अगर आप दो ले रहे हो, चार ले रहे हो, छह ले रहे हो, ऐसे ही तो ले रहे हो, तो आप ये बताओ इन तीन संख्याओं का average कितना आ रहा है, चार आ रहा है ना, चेक कर लो। अगर मैं आगे आठ ले लेता हूं तो इन चार संख्याओं का average कितना हो जाएगा, पांच आ रहा है। तो अगर हम बात करते हैं प्रथम 97 संख्याओं का, तो हमेशा याद रखना कि अगर आप n ले रहे हो तो Answer आपका n प्लस वन होगा हमेशा, अगर आप फर्स्ट की बात कर रहे हो तो, ठीक है। तो आपका जो average होगा वो 98 हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी प्रकार फर्स्ट 87 ऑड नंबर, सो आप रटने की जरूरत नहीं है, आप पहली संख्या ऑड नंबर एक होती है, फिर आपकी तीन होती है, फिर आपकी पांच होती है, आप इनका average निकालेंगे तो तीन का average तीन आ रहा है, फिर उसके बाद आप सात भी डाल देंगे तो चार का average कितना आने लग जाएगा, चार का average चार आने लग जाएगा, चेक कर लो। तो जितनी 87 है ना पहली ऑड नंबर, तो उनका average भी सेम होगा 87 ही।
तो सर ये तो चलो फॉर्मूला बेस्ड हो गया, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्या ये फुलफिल है? डेफिनेटली है। कैसे है? मैं बोलता हूं पहली, अब पहली इवन नंबर क्या है? पहली इवन नंबर दो है और अंतिम इवन नंबर 97 थोड़ी ना 96 है, तो 96 और दो 98, ठीक है। लेकिन ये 96 तो थोड़ी होगी, क्योंकि आपको यहां पर जब इवन नंबर गिननी है ना तो यहां से गिनोगे, जैसे दो को आप पहली गिन रहे हो तो इसी तरह से 97 भी कौन सी होगी, इसकी डबल वाली। आप मेरी बात को समझ पा रहे हो तो बताओ। हाँ, तो इसलिए आप इसको डायरेक्टली करो, ज्यादा बेटर है, क्योंकि आप अगर कंसेप्चुअली चल रहे हो तो कंसेप्चुअली आपको क्या करना पड़ेगा, डबल करना पड़ेगा। मैं कारण बता रहा हूं दोबारा से कि ऐसा क्यों हो रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आप अगर दो को देख रहे हो तो वो पहली है, चार को देख रहे हो तो वो दूसरी है, जबकि है तो चौथी नंबर, इसीलिए। आ, सर जीरो इंक्लूड होगा फर्स्ट 101 नंबर तो 100 तक होगा ना? गायत्री, दोनों तरीके से मैंने बताया ना आपको कि अगर आप यहां देख रहे हो कि 101 होल नंबर्स हैं, ठीक है, तो 101 होल नंबर हैं तो आप इसको लोगे जीरो से लेकर 100। अगर आप नॉर्मल नंबर की तरह देख रहे हो तो आप लोगे पहली संख्या जीरो, अंतिम संख्या 101 बटे दो, नॉर्मल केस की तरह, है ना। दोनों केस में फर्क है, बस सोच सोच का फर्क है, बस होल नंबर्स डाल दिया तो वो जीरो से शुरू करनी है बस, आपको आंसर सेम ही आना है। ठीक है भाई, यहां तक कोई दिक्कत? तो अब आपको पहले कंसेप्ट में क्लैरिटी आ गई या नहीं आ गई, पहले तो ये बता दो। अगर क्वेश्चन में फर्स्ट लिखा हो तो फर्स्ट का मतलब समझ में आ गया ना कि तब आपका आंसर क्या होगा, डायरेक्टली निकल जाएगा। जैसे कि प्रथम 109 इवन नंबर का कितना होगा, 109 प्लस एक होगा। अब यहां आप सेफ खेल सकते हो क्योंकि यहां पर आपको संख्याएं दे रखी हैं कि सात से 198 तक, तो सात के बाद में अगली इवन नंबर आठ है और अंतिम इवन नंबर क्या है, सबसे पहली इवन नंबर तो आठ होगी और लास्ट वाली 198 चल जाएगी क्योंकि तक लिखा हुआ है, बटे दो। सिमिलरली यहां 18 से 138 ऑड नंबर, तो 18 लोगे नहीं, अगली लेनी पड़ेगी 19 और 138 से पहले 137। Check this out sir, divided two नहीं हुआ हु, हुआ क्यों?
होगा नहीं इसमें, कहां जरूरत कहां है डिवाइडेड टू की। मैं यही तो समझा रहा हूं भाई, इनमें जब आपको संख्याएं दे रखी होती हैं तब तो आप डायरेक्टली फर्स्ट प्लस लास्ट बटे दो करिए, लेकिन अगर प्रथम वाला केस दे रखा होता है कि पहली पचास सम संख्याएं, पहली बीस सम संख्याएं, पहली तीस विषम संख्याएं, ऐसे लिखा हुआ है, तो वो पहली का मतलब आप जैसे मैं ऐसे एक एग्जांपल लेकर आपको बता देता हूं, जैसे कि मान के चलिए आपसे मैं बोलूं आप लिखिए फर्स्ट थ्री इवन नंबर, आप क्या लिखोगे बताओ। और मैं आपसे लिखता हूं कि तीन, आ, मैं लिख देता हूं आगे आ, कि छह तक, एक से छह तक सम संख्या, मतलब सम संख्याओं का औसत बताओ, सम संख्या का average बताओ। अब दोनों क्वेश्चन मैंने लिख दिए, मैंने लिखा पहली तीन सम संख्याएं लिखो, तो पहली तीन सम संख्याएं आप क्या लिखोगे, दो, चार और छह। अब मैं पूछूंगा ना आपसे कि आपने पहली तीन सम संख्याओं को क्या लिखा। अब लिखा तो पहली तीन है ना, लेकिन आपने दो चार छह लिखा। अब इसका average निकलवा रहा हूं तुमसे, तो क्या बोलोगे आप, तो इनको जोड़ दो और बटे तीन कर दो, तो दस और दो बारह बटे तीन कितना हो गया, चार। तो मैं वही तो कह रहा हूं भाई, अगर आप तीन संख्याएं ले रहे हो पहली तीन, तो उनका average एन प्लस वन हो जाता है। और अगर मैं इस क्वेश्चन को यह बोलता कि एक से छह तक, तो आप क्या लेते, पहली संख्या दो, अंतिम संख्या छह बटे दो, आठ बटे दो चार। लॉजिक क्लियर हो गया? अगर हो गया हो तो बता दें, नहीं हुआ हो तो भी बता दें। Answer सेम आया, लेकिन उसको बोला गया पहली तीन सम संख्याएं, इसको बोला गया एक से छह तक। तो लैंग्वेज का फर्क है और तरीके का फर्क है। आप मेरी बात अगर समझ गए हो तो प्लीज बता दीजिए। यस सर, अब क्लियर हो गया है कि अगर प्रथम वाला केस आ जाए तो डायरेक्ट Answer देना है, और अगर आप ऐसे संख्या दे देगा तो आपको हिसाब से इवन वाली इवन ले लो, ऑड वाली ऑड ले लो, लेकिन लेनी इसी इंटरवल में है, इससे पहले नहीं हो सकती और इसके बाद नहीं हो सकती, ऑब्वियसली। और क्या, अरे क्वेश्चन ऐसा आया हुआ है, देखो आपके सीजीएल मेंस में आया हुआ है कि एक सौ उनतालीस संख्याओं का average एक सौ चालीस, तो ऑप्शन दे दिया आपको, होल नंबर का, नेचुरल नंबर का, और अपना इवन नंबर का ऑड नंबर का बताओ कि एक सौ उनतालीस ऐसी कौन सी नंबर्स लोगे जिनका average 140 हो जाए, तो पता होगा तभी तो। और हाँ, यहाँ फर्स्ट लगाना बहुत जरूरी है, फर्स्ट एक सौ उनतालीस, फर्स्ट 139 कौन सी संख्या है, तो फर्स्ट 139 इवन नंबर्स का average 140 होता है एन प्लस वन। हाँ, अब जब नंबर्स दे रखी है तो आप पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो, तो बेसिकली फॉर्मूला तो मेन क्या है, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो है। अंडरस्टैंड my dear आप लोगों को। चलिए आते हैं अगला, स्क्वायर। स्क्वायर वाला केस काफी पेपर में आता है यार, है ना। नंबर सिस्टम में आपको ये चीज, अ, शायद नहीं लिखी है आपने, और मैं कह रहा हूं ना कि गणित जब आप पढ़ते हो तो कलेक्टिव एफर्ट होता है गणित। गणित किसी एक चैप्टर पे डिपेंड नहीं करती है। गणित को अगर आप ढंग से सीखना चाहते हो तो पहली क्लास से लेकर लास्ट क्लास तक देखो, फिर आप रिजल्ट पे आप देख सकते हो कि यार अब आने लगा है और यही करना है। तो अब जो चीजें हैं ना, जो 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 चीजें जहां जहां रह जाती हैं वो कवर होती चली जाएंगी, अपने आप होंगी। अब देखिएगा कि अगर मान लो कोई एन स्क्वायर आ गए, यानी कि ये इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है फर्स्ट एन नंबर के स्क्वायर का सम। अब पहली जितनी भी संख्याएं होंगी, जैसे पहली दो संख्याओं के स्क्वायर का सम, पहली तीन संख्याओं के स्क्वायर का सम, पहली चार संख्याओं के स्क्वायर का सम क्या होता है। हाँ, तो क्या करेंगे भाई, तो हम ये कह सकते हैं सर ये फॉर्मूला होता है n into n plus one two n plus one by six. लिखाने में समय लग रहा होगा, लिखने में भी आपको समय लग रहा होगा, लेकिन क्वेश्चन चुटकियों में होते हैं, इनके पेपर में आते हैं। हाँ, एक बच्चा बोल रहा है मोहम्मद आशिम, नहीं बोलता बहुत है, हाँ, सर फर्स्ट 101 होल नंबर में 0 से 100 तक 101 नंबर होगा तो 50 Answer होगा ना, पॉइंट तो बात में है। हम्म, आप ये कहना चाह रहे हो कि फर्स्ट 101 होल नंबर्स अगर हम ले रहे हैं, मैं इसको मिटा के एक बार दोबारा से देखता हूं। पहली 101 अगर होल नंबर्स आप ले रहे हैं तो आपका ये कहना है कि आप बेसिकली आप ले रहे हैं 0 से लेकर 101 तक या 0 से लेकर 100 तक। तो 0 से लेकर अगर 100 तक ले रहे हैं तो क्या मैं ये कह सकता हूं हमारा जो फॉर्मूला है क्या 1 से लेकर 100 तक काम नहीं करेगा अब, अगर नेचुरल नंबर के लिए देख रहे हैं तो। तो बेसिकली मैं अगर आपसे ये पूछता हूं कि भाई संख्याएं तो चलो मान लो 101 है, ठीक है, संख्याएं तो चलो मान लो 101 हैं। अगर मैं बात करना चाहता हूं एन प्राकृतिक संख्याओं के average क्या होगा, तो मैं 101 होल नंबर्स को क्या 100 प्राकृतिक संख्या नहीं मान सकता क्या? ये बता दो आप तो मेरे को। 100 प्रथम प्राकृतिक संख्याएं बताइए भैया। 100 नेचुरल नंबर्स मान सकता हूं नहीं मान सकता हूं? कौन कौन बच्चे इस बात से एग्री कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, बोलो ना भाई। मैंने जीरो फर्स्ट 101 होल नंबर्स लिखे हैं तो मैंने जीरो को भी लिया ही होगा ना इसमें। हाँ, तो मैंने जीरो से लेकर कहां तक काउंट किया होगा? 100 तक, क्योंकि एक से लेकर 100 तक 100 और जीरो भी 101 हो गई। तो मैं यही तो बोलूंगा कि मेरी इसमें एक से 100 तक 100 प्राकृतिक संख्याएं हो गई। तो 100 प्राकृतिक संख्याएं होती हैं तो एन प्राकृतिक संख्याओं का average क्या होता है? N plus one by two. तो Answer कितना आ गया? 101 बटे दो। तो Answer आएगा 50.5। होप सो कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। आशिम सपोर्ट करने वाले भी आ गए थे, और क्या डाउट क्लियर हो गया भाई मोहम्मद आसिम? सब तो समझ गए ना भाई आप। होल एक सौ, एक सौ एक नंबर तो पूर्ण संख्या ले रहे हो आप, उसमें आप जीरो को भूल जाओ। अब मैं तो कहूंगा ना कि भाई 101 होल नंबर छोड़ो, 100 प्राकृतिक संख्याएं मानो, तो 100 प्राकृतिक संख्याओं की बात करूंगा तो n plus one by two तो होगा। चलिए भैया, ओके, कहां थे कहां थे कहां थे कहां थे, हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अभी भाई भाई पेज पकड़ना है, आज मुझे बहुत सारी चीजें करानी है तुम लोगों को भाई। हम्म हम्म अभी भी नहीं समझ रहा है सर। जीरो प्लस सौ बटे दो करिए। अर्जुन नहीं कर सकते ना, वो n plus one by two वाला जो फॉर्मूला है ये नेचुरल नंबर्स के लिए बना हुआ है, बस होल नंबर्स के लिए नहीं है ये फॉर्मूला। राजू कह रहा है सर डायरेक्ट क्वेश्चन से करवाओ। राजू क्वेश्चन डायरेक्ट बना पाओगे क्या तुम? देखो कैसे क्वेश्चंस आते हैं। जब तक मैं दूंगा नहीं ना आपको जेएसएम वीएसएम की ताकत तो आप नहीं बना पाओगे राजू। जैसे कि पहला ही क्वेश्चन देखिए, 2020 में सेल्समैन 220 की दैनिक औसत से खिलौने बेचे, पहले 12 दिनों में इतना। तो ये जेएसएम के खेल हैं। अब ये ऐसे क्वेश्चन है जो लेटेस्ट पूछे जा रहे हैं, तीन संख्याओं का, तेरह संख्याओं का, छत्तीस संख्याओं का, इसमें के प्लस फोर निकालना है, ढाई की वृद्धि कर दी, ये अ, अ, क्या कहते हैं रिप्लेसमेंट हो गया, लेफ्ट ज्वाइन वाला हो गया, सत्तर से नब्बे अभाज्य संख्याओं का हो गया, पाँच बच्चे समूह में शामिल होते हैं और पाँच बच्चे छोड़ जाते हैं। ये अब ये नॉर्मल क्वेश्चन है, टफ नहीं है, एक भी क्वेश्चन टफ नहीं है। फिर क्या है सर, आप क्या बताने वाले हो ऐसा? शॉर्ट मेथड, शॉर्ट मेथड जिससे कि कम कैलकुलेशन लगे, क्योंकि average सबसे ऐसा चैप्टर सबसे ज्यादा है जिसमें सबसे ज्यादा पोल है। कहते हैं ना कि मेडिकल का काम सबसे बढ़िया, क्योंकि पता ही नहीं चलता, आदमी पूरा पैसे देकर जाता है। तो सेम average चैप्टर है कि डेटा सबसे टफ लगेंगे, लेकिन सबसे ज्यादा पोल ही इस चैप्टर में है कि आप सबसे ज्यादा आसानी से इसी चैप्टर को कर सकते हो। लगता नहीं है, लेकिन बासठ पॉइंट आठ छोड़ जाते हैं, पांच छोड़ गए, पैंसठ वाले छह आ गए, नौ अनुपात सत्रह, चार सौ आठ हो जाता है संख्या, बहत्तर पॉइंट सात, एक पॉइंट जीरो दो बढ़ जाता है। तो दिक्कत आएगी फिर बाद में। अ, मैं करवाने में तो मैं तो पहली बार करवा दूं भाई, मेरे को कोई शौक थोड़ी आ रहा है। Sahil sir every always ready भैया, बट रोएँगे आप ही फिर बाद में, तो इसलिए आपके आँसू पहुँचने के लिए मैं ये करवा रहा हूं। तो आप प्लीज ढंग से पढ़ें भाई यार, है ना। आप बिल्कुल टोका टाकी करते हैं तो मेरे को आता है गुस्सा, क्योंकि यहाँ तो मेहनत कराई जा रही है, त्योहार वहार ध्यान रखा नहीं जा रहा है, घर वाले गुस्सा कर रहे हैं, बोले तुम्हारा दिमाग ही पता नहीं कहाँ है, दिन भर पढ़ाते पढ़ाते रहते हो और यहाँ तुम और दिमाग खराब करते हो। चलिए और क्या, रोज लड़ाई होती है भाई, चलो यार थोड़ा दि-, दिवाली बाजार घूमे आते हैं। रोज समझाया जाता नहीं यार आज तो average शुरू हो रहा है, आज कैसे चले जाएँगे। चलिए तो चीजें जो रह रही हैं वो तो मुझे करानी है ना भाई। हम्म, तो स्क्वायर का सम ऐसे होता है, लेकिन फिर से वही वाली बात, यहां भी प्रथम का खेला है। तो ये प्रथम कौन है? पहली एन स्क्वायर नंबर्स का सम। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर, अब मजा आएगा, ये चीजें सीखने को मिलती है, बड़ा दिल खुश होता है बच्चों का, क्योंकि दिमाग खुलता है ना। बताइए सर, पहली पाँच संख्याओं के स्क्वायर का सम कितना होगा?
योगेश कह रहा है फिर रोज भूखा सोना पड़ता होगा। योगेश हम क्या ही बताएं, हमारी जिंदगी स्टूडेंट के जीवन में निकली है, और स्टूडेंट चाहे अकेला रहे तो उसको आदत हो जाती है, कुछ भी बना के खा लेता है वो। तो ऐसा मत सोचिए हम निसहाय और असहाय नहीं है भाई। और अब तो सुविधाएं भी काफी हो चुकी हैं, स्विगी जोमेटो जब नहीं थी तब भी, भी हाथों की कला थोड़ी छीन सकता है भगवान। तो इसलिए आप उसकी टेंशन ना लें, पढ़ाई पर दिमाग लगाएं। चलिए, तो यहां हम ये कह सकते हैं क्या, तो पांच, पांच प्लस एक, पांच दूनी दस और एक ग्यारह बटे छह। हमने अभी योग निकाला है, आपको मैं पहले ही बोल देता हूं, छह से छह चला गया, पचपन आ गया। आप ये कहते इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, है ना। एक बच्चा कह रहा था दिवाली की छुट्टी कब से करोगे? अभी तो नहीं कर रहा हूं, अभी नहीं कर रहा हूं, है ना। हाँ तुम पढ़ो यार, तुम्हें टेंशन क्या है, तुम तो घर पे जाकर तुम मेरे को उठा के थोड़ी ले जा रहे हो कहीं। हाँ चलिए, पचपन ये आ गया, योग आ रहा है ना, ये सम आ रहा है। चलिए बॉस, ये आ रहा है सम योग। अभी average की बात ही नहीं कर रहा, क्योंकि average में मुझे पता है पांच का डिवाइड कर देंगे ग्यारह average आ जाएगा। average की बात ही नहीं कर रहे अपन। तो बताइए अगला क्वेश्चन, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, ऐसे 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 मैं चलता चला गया दस के स्क्वायर तक, तो बताइए सम क्या होगा? एटलीस्ट दिवाली की इवनिंग छुट्टी दे दीजिएगा प्लीज। हाँ दिवाली की इवनिंग तो रखेंगे भाई। सर नो छुट्टी वाले दिवाली में जाना सफाई, अरे हाँ सफाई करने, सफाई करने। रानी तुम्हारी पच्चीस दिन हो गए सफाई खत्म नहीं हो रही है, पता नहीं घर साफ कर रही हो गांव साफ कर रही हो। अब दिवाली भी सिर पे आ गई फिर भी सफाई करनी है। क्या करना है बताओ? N into n plus one two n plus one by six, n बराबर हो गया दस, दस इंटू ग्यारह, मतलब जोड़ दोगे ना दस में एक, दस दूनी बीस और एक इक्कीस बटे छह, छह है तो तीन से काटा दो बार, तीन से काटा सात बार, दो से काटा पांच बार, तो पचपन इंटू सात, सात पंजे पैंतीस, पैंतीस और तीन अड़तीस, तीन सौ पचासी, थ्री एट्टी फाइव।
ठीक है, तो आप ये क्या देख रहे हैं कि पहली n प्राकृतिक संख्याओं के स्क्वायर का सम देख रहे हैं और आप फटाफट फॉर्मूला लगा दे रहे हैं। लेकिन अगर मैं आपसे बात करता हूं कि अगर आपका n प्र-, n प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, इसको क्या बोलते हैं, प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, इसको ये बोलते हैं नेचुरल नंबर्स के वर्गों का सम, है ना। तो वो होता है sir n into n plus one into two n plus one by six. अच्छा ये तो हो गया सम। अच्छा average निकालने के लिए क्या करोगे भाई, तो ये जो सम हो गया n into n plus one two n plus one by six upon n, तो आपको n का डिवाइड कर देना है n plus one two n plus one by six. लेकिन फिर से वही वाली बात, चीज यही याद रखनी है दिमाग में। रेलवे की अपकमिंग वैकेंसीज की क्लास कब से होंगी सर जी? देखो दोस्तों, मैं वो टीचर नहीं हूं जो ठाली बैठता है, ग्रुप डी खत्म हुआ अगले दिन से क्लास चालू हो गई दूसरे एग्जाम की। तो हमेशा जब एग्जाम होगा तब आपके सामने अपने आप आ जाएगा, टेंशन आप बिल्कुल ना लीजिए, आप बस पढ़ाई करिए। और दिवाली पे बढ़िया ऑफर और आ रहा भाई साहब, माना केड़ी वालों ने सुन लिया। मैंने कहा भाई तुम मौके पे तो दो, हैं, वैसे तुम देते रहते हो, आ तो गया फरमान। चलिए सर थोड़ा ऊपर लेवल का क्वेश्चन कराइए। आकांक्षा सब्र कर लीजिए, आपने हमारी परसेंटेज वाली क्लास देखी है पहले बताइए, नहीं देखी होगी ना, बस इसीलिए तो आप बोलती हैं ऐसे। देखो दो तरह के बच्चे होते हैं, एक आकांक्षा जैसे और एक बिगिनर्स। आकांक्षा जैसे बच्चे, ये एसएससी है सीजीएल, तैयारी का तरीका क्या होता है, ऐसे चलना। कुछ बच्चे चाहते हैं कि यहां से शुरू करें फिर ऐसे ऐसे जाते चले जाएं, तो आपको चलना ऐसे है, प्रोसेस यही रहता है, कभी भी प्रोसेस को आप उल्टा नहीं कर सकते वरना फिर न्यूटन नाराज हो जाएगा।
पढ़ाई करो यार, टेंशन मत लिया करो, डोंट फियर, बिकॉज पता है आपको। हो गया सर, हो गया यहाँ तक, आगे चलो। आ, average निकालना है तो निकलवा देता हूँ, एग्जाम्पल ले लेता हूँ एक। तो मैंने बोला कि प्रथम पंद्रह नेचुरल नंबर के स्क्वायर का सम, ओ सॉरी average क्या होगा बताओ। प्रथम पंद्रह नेचुरल नंबर के स्क्वायर का average क्या होगा? तो क्या करोगे भाई? सर आपने फॉर्मूला बता रखा है वहां रख देता हूं। मैंने कहा नहीं, आप ऐसा करना मत, आप अपना नॉर्मल फॉर्मूला याद रखो, क्योंकि क्या होता है, मैं आपको देखो, मैं वो टीचर नहीं हूं कि आपको यार देखो दोस्तों इस फॉर्मूले को देख रहे हो, हाँ रखो पंद्रह हो गया। अरे भाई साहब ये याद रहेगा तब ना, और ये याद रखने का अचार डालू क्या मैं इसका? कहना क्या चाहते हो भाई, वो याद रखो, क्योंकि सम का तो फॉर्मूला वही है, एन हटा देंगे बाद में। आपको बात समझ में आ रही है ना? तो आपको फॉर्मूला लिखना पूरा है, n into n plus one two n plus, क्योंकि पेपर में भूल जाता है बच्चा, ये रियलिटी बता रहा हूं। और पंद्रह से काट दो, खत्म बात, लास्ट में उड़ा दो आप तो। लेकिन ये हो गया सर सोलह इंटू इकतीस बटे छह। तुम्हारा भी ये आ रहा है क्या सर? स्पेशल केस में ये फेल हो, अरे भाई साहब सब्र कर लीजिए भाई, स्पेशल केस सब फेल कर दूंगा मैं केस वेस। अभी तुम तुम पढ़े ही नहीं हो ना आज तक जिंदगी में, बात तो वही है बस। चलिए अब गुरुजी ये बात तो समझ में आ गई है, average भी निकल कर आ गया, टेंशन भी नहीं है। और आप काटना चाहोगे तो तीन से दो से काट लोगे तीन बार, और दो से काट लोगे आठ बार, ये हो गया दो सौ अड़तालीस बटे तीन। चलो भैया, परंतु गोविंदा की स्टाइल में, हाँ बताइए। चलिए भैया सर कैसे करें ऐसे क्वेश्चनों को बताओ आप, तो सर तो बताएंगे, सर का काम ही यही है। देखो दोस्तों, अब आपसे बोला गया है फर्स्ट फॉर्मूला बना हुआ है फर्स्ट के लिए। चलो आप ट्राई कर लो पहले, कई बच्चे दिमाग लगाएंगे अपना और वो लगाना भी चाहिए। देखो उनको, सर जी थोड़ा फास्ट चलिए, फास्ट नहीं हो सकता यार, आराम आराम से पढ़ाया जाएगा, फास्ट की क्या जरूरत है।
चलिए, एक बच्चा कह रहा है टाइम पास मत करो, ठीक है अभी बंद कर देते हैं क्लास, रुक जाओ। अब बात आती है सर करें तो करें क्या, पहली संख्याओं का होता है, तो आप मुझे बताओ आठ से बीस तक का योग कैसे निकालोगे आप? तो आप ये कहोगे सर एक से बीस तक का निकालो और फिर उसमें से क्या करो, माइनस करना पड़ेगा आपको एक से सात तक का। एक से बीस तक का निकालेंगे, फिर एक से सात तक का माइनस करेंगे, ठीक है। बात क्या आती है, पहले सम ही निकालना पड़ेगा, यही लॉजिक है। आप डायरेक्ट, कोई बच्चा सोच रहा हो कि डायरेक्ट चुपचाप इस फॉर्मूले को लगा देता हूं, तब गलत हो जाता है। कुछ नहीं करना, सम ही निकालना है। तो बीस का सम कितना होगा, n into n plus one two n plus one by six minus n into n plus one two n plus one by six. आप में से किसी को प्रॉब्लम है क्या? बोलो भाई। ठीक है सर, अब करें क्या, पहले सम निकालो आप पहले। तो यार कट रहा है क्या, दो से काटा मैंने इसको दस बार, फिर आया तीन, तीन से काटा मैंने इसको सात बार, सात एकम सात, सात चौके अट्ठाईस, two eight seven zero minus दो से काटा मैंने इसको चार बार और तीन से काटा मैंने इसको पांच बार, अट्ठाईस पंजे कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस। ठीक है भाई, अगर मैं इसमें से ये घटाता हूं तो ये कितना आ रहा है, सत्ताईस सौ तीस आ रहा है। ये मेरा क्या आ गया, ये मेरा योग आ गया है इन सभी का। क्या आपका भी यही आ रहा है क्या निकलकर?
सबसे पहले आपने केवल सम निकाला, फिर अब आपको डिवाइड करना है संख्या का। तो आठ से बीस तक कितनी संख्याएं होंगी, तो संख्या निकालने का क्या तरीका होता है, अंतिम संख्या माइनस बाई बीस से ले बीस से आठ घटा दो, प्रारंभिक संख्या प्लस का वन। तो आपने देखा होगा इक्कीस में से आठ अगर आप घटाते हो तो आपकी तेरह संख्याएं हो जाएंगी, तो तेरह का डिवाइड कर दो, तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह एकम तेरह, दो सौ दस आपका average हो जाएगा। कैसा लगा मेरे दोस्तों, ये कहानी है। तो अब कहानी का क्या कंक्लूजन निकल कर आता है, कहानी का ये कंक्लूजन निकल कर आता है कि पहले आपको सम निकालना पड़ेगा और फॉर्मूला केवल प्रथम एन तक का है, है ना, फर्स्ट एन तक का है। तो जैसे कि मान लो अगर आपको आठ से बीस दे रखा है तो पहले एक से बीस निकालिए, फिर एक से सात को माइनस कर दीजिए। मजा आ गया, समझ में आ गई बात। अब जैसे कि मैं एक दो एग्जांपल और देना चाहता हूं आप लोगों को, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर आ, अंदाज से ले रहा हूं एग्जांपल, तेरह का स्क्वायर, चौदह का स्क्वायर, पंद्रह का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर और ऐसे ऐसे चलते चले गए तीस का स्क्वायर। एग्जाम्पल ले रहा हूं बस, पूरा सॉल्व आपको नहीं करना। निकालने को बोला जाएगा average, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तरीका क्या रहेगा, तरीका रहेगा भैया एक से लेकर तीस तक माइनस करोगे, एक से लेकर क्या, एक से लेकर तीस तक में से क्या माइनस करोगे आप, करेंगे ना, हम्म, अलग अलग average निकाल कर नहीं होगा भैया ना, ध्यान रखना, बता दिया था ना क्या कमी है, रीजन है। तो एक से लेकर बारह तक का माइनस हो जाएगा। तो यही कंसेप्ट लगेगा, पहले आपका सम का बात होगा, फिर आप नंबर्स निकालिए कितने नंबर्स हैं, तो तीस में से तेरह चले गए प्लस का वन, सत्रह और एक अठारह नंबर्स, ठीक है। चलिए, अरे डायरेक्ट लगेगा ही नहीं भाई, अभी बोल तो रहा हूं गलत हो जाएगा डायरेक्ट लगाने से, मान ही नहीं रहा है वो। डायरेक्ट कब लग सकता है, डायरेक्ट तब लगता है जब प्रथम एन होती, तो वो प्रथम एन थोड़ी ना है वहां पर, वहां तो बीच में ब्रेक हो रही है ना बारी यार, डायरेक्ट नहीं लगता।
हाँ चलिए समझ में आ गई ना, ओके। अब आते हैं अपन क्यूब पर। प्रथम एन, ये भी क्यूब में लगेगा ना, अगर आप पूछोगे तो, अगर इसको बोलोगे तो प्रथम एन संख्याओं के घनों का योग, sum of first n cube of number, sum of first n cube of number. तो ये कितना होता है भाई, n into n plus one by two का होल स्क्वायर। कोई भी बच्चा परेशान नहीं हो, है ना, तो बढ़िया पढ़ेंगे चैप्टर और आराम आराम से पढ़ेंगे, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। सर अलग अलग average निकाल के माइनस कर सकते हैं क्या? अरे नहीं कर सकते शिवम, नहीं कर सकते, यही तो बता रहा हूं भाई। पहले सम निकालो फिर संख्या का डिवाइड करो। आप बात ही नहीं सुन रहे हो मेरी, मैं बोल रहा हूं ना पहले सम निकालना है, क्योंकि वो बीच में ब्रेक हो रही है ना यार, वो तो प्रथम एन के लिए होता है जो फॉर्मूला होता है। चलिए एक बच्चा कह रहा है क्यों कैसे, अरे भाई तेरे को बता तो रहा हूं कि क्यों कैसे। वो जो फॉर्मूला हम लिखते हैं ये प्रथम एन के लिए लिखते हैं, पहली एन। अब जब बीच में से अगर आप सीरीज को तोड़ दोगे तो यहां पहली एन थोड़ी रह जाएगी, डायरेक्ट नहीं रह पाएगी ना, गलत हो जाएगा। इसलिए क्योंकि वो सारी संख्याएं थोड़ी आ रही हैं जो हम ले रहे हैं वहां पर, नहीं आ रही हैं। अब देखिए अगर मैं इसमें average की बात करूं तो average क्या होगा, n into n plus one का होल स्क्वायर बटे चार बटे n कर दो तो यहां क्या रह जाएगा सर, n रह जाएगा और n plus one का होल स्क्वायर बटे फोर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है भाई, नोट कर लो। अब जैसे कि इस पे एग्जाम्पल कैसे बनता है, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब और आगे आगे चल गए आप दस का क्यूब। अब बताइए, मैं केवल आपसे अभी सम पूछ रहा हूं कि सम क्या निकल कर आएगा, पूछे जाते हैं भाई ये तो। ये नॉर्मल सीरीज का भी क्वेश्चन है, average में भी आ गया, ये सबसे अच्छा पोर्शन है average का। हाँ, जो लोग नहीं करके जाते हैं और पेपर में प्रश्न आ जाते हैं तो फॉर्मूला याद नहीं रहता, लेकिन पेपर में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके बाद की जो चीजें हैं वो तो ईजी हैं।
हाँ, वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए बढ़िया तरीके से। आप यहां देखेंगे सर एन बराबर आपका दस आ गया, दस इंटू दस प्लस एक ग्यारह बटे दो का होल स्क्वायर, तो दस इंटू ग्यारह बटे दो का होल स्क्वायर यानी कि पचपन का स्क्वायर, और पचपन का स्क्वायर कितना हो जाता है, छह पंजे तीस पच्चीस, तीस पच्चीस। मजा लग रहा है क्या भाई, मजा आ रहा है, कर पा रहे हो अच्छे से आप लोग? कोई तकलीफ दिक्कत तो नहीं आ रही है ना? आनी आएगी नहीं, देखो मैं अच्छे से पढ़ाऊंगा, टेंशन बिल्कुल भी मत लो आप लोग, ठीक है। चलिए।